लागडाउन के चलते ज़्यादा तर परिवार पहले से तैसाधियों की तारीक आंगे बढ़ा रहे हैं पर कुछ हैं जो साधिगी के साथ साधि के बंदन में बंध रहे हैं ऐसा ही कुछ शिवनी के छपारा में देखने को मिला जहां पर एक साधि हुई साधि में दूला सिर्फ अपने साथ दो बरातियों को लेकर पहुचा और लड़की पक्षे के भी परिवार के लोगों की मौजूदगी में ये साधि संपन्न हुई साधि में दूला छिंदवाडा से खुद गाड़ी चला कर अपनी दोलहन को विदा कराने पहुचा ना बेंड वाजा ना बराति बड़ी ही साधिगी से संपन्न हुई इस साधि में सोसल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा गया और दूला दुलहन ने भी मास्क लगा कर साथ फेरे लिये इस साधि की पूरी अनुमती प्रसासन से ले गई थी और कुल पाँच लोग ही बैबाहिक कारिकरम में सामिल हुए साधि में मौजूद अधिकारी ने बताया कि साधि में सोसल डिस्टेंसिंग और लागडाउन का पूरी तरह पालन किया गया बारात छिंदवाडा से सिवनी पहुची जिसमें पाँच लोग छिंदवाडा से बारात में सामिल हुए जिने अब प्रसासन के आदेश के अनुसार हॉम आईसोलेशन में रहना होगा सिवनी से बालमकंत सिही की रिपोर्ट बालमकंत